नगर निगम बोर्ड की बैठक में जंग जमकर हंगामा हुआ। rishikesh को भगवा रंग में रंगने का विरोध किया गया। मेयर ने साधु संत के साथ शहर में निकाला था जुलूस। महापौर rishikesh को भगवा रंगने की जिद पर अड़ी रही। नगर निगम के पार्षदों और महापौर के बीच में ठन गई। जमकर हो रहा है महापौर का विरोध। तो नगर निगम के पार्षदों और महापौर के बीच ठनी हुई है। नगर निगम बोर्ड की बैठक में हंगामा हुआ। तस्वीरें भी दिखा रहे हैं हम आपको जुलूस की, जहां पर नगर निगम बोर्ड की बैठक में हंगामा हुआ है। rishikesh को भगवा रंग में रंगने का विरोध किया गया। मेयर ने साधु संत के साथ शहर में जुलूस निकाला था, जिसको लेकर मेयर का विरोध किया गया। नगर निगम के पार्षदों और महापौर के बीच में ठनी हुई है, जिसको लेकर जमकर हंगामा हुआ। तो नगर निगम बोर्ड की बैठक में यह हंगामा देखने को मिला। rishikesh को भगवा रंग में रंगने का विरोध किया गया, जहां पर मेयर ने साधु संत के साथ शहर में निकाला था जुलूस। खबरों में आगे बढ़ेंगे। हल्द्वानी नगर निगम सभागार में आज खाद्य सतर्कता समिति की बैठक के दौरान हंगामा हो गया। इस बैठक में खाद्य आयोग के अध्यक्ष भूपेंद्र रावत और मेयर जोगेंद्र रौतेला के साथ नगर निगम के पार्षद और खाद्य सतर्कता समिति के सदस्य भी बैठक में मौजूद थे। इस दौरान कांग्रेस पार्षदों ने भेदभाव का आरोप लगाते हुए बैठक में आकर जमकर नारेबाजी की और हंगामा किया। इसके साथ ही आरोप लगाया कि सत्ता पक्ष के लोगों को समिति में सदस्य बनाया गया है, जबकि कांग्रेसी और निर्दलीय पार्षदों के साथ भेदभाव हुआ। नारेबाजी कर रहे पार्षदों ने तत्काल सभी सभी समितियों को भंग करने की मांग की। मेयर जोगेंद्र रौतेला ने कहा कि खाद्य सतर्कता समिति में सदस्यों का चयन सरकार द्वारा किया जाता है, अगर ऐसा कुछ होगा तो उसमें बदलाव कराया जाएगा। तो नगर निगम बोर्ड के बैठक में कांग्रेस का हंगामा हुआ। खाद्य सतर्कता समिति की बैठक थी, जिसको लेकर कांग्रेस द्वारा हंगामा किया गया।
तो मेयर साहब ने यह समिति बनाई है, हमारे नेता प्रतिपक्ष रोडू जी, उनको भी उन्होंने विश्वास में नहीं लिया और ना ही कि हमारे जो पार्षद है पैंतीस सौ चालीस हमारे कांग्रेस के पार्षद है, किसी को उन्होंने सपोर्ट में नहीं लिया और हम इस समिति का खुला विरोध करते हैं और आगे भी करते रहेंगे।